हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? I hope all you good. आज का हमारा टॉपिक होने वाला है how to choose foundation. Without wasting time previous video में हमने जाना था foundation kitne type ka hota hai, तो ऐसे ही हम जानेंगे कि फाउंडेशन कैसे चूज़ होता है। तो फाउंडेशन चूज़ करने के लिए हमें स्किन टोन एंड अंडरटोन के बारे में जानकारी होनी चाहिए, तभी हम स्किन टोन के अकॉर्डिंग फाउंडेशन चूज़ कर सकते हैं। जैसा कि मैंने क्लास वन में कहा था कि हम इस कोर्स में मेकअप को बहुत बेसिक से सीखने वाले हैं, एक एक स्टेप को हम डिटेल्स में जानेंगे, क्योंकि बिना स्किन टोन एंड अंडरटोन जाने हम फाउंडेशन चूज़ नहीं कर सकते हैं। तो फाउंडेशन चूज़ करने के लिए हमें स्किन टोन एंड अंडरटोन के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि गलत शेड का फाउंडेशन चूज़ करने से मेकअप हमारा ग्रे हो जाता है या जो हमारा बेस होता है वो पूरा केकी सा हो जाता है एंड हमारी जो स्किन है उससे अलग दिखने लग जाता है। तो यही सब रीजन है कि एक राइट फाउंडेशन चूज़ करना बहुत ज़रूरी होता है। एंड राइट फाउंडेशन कैसे चूज़ होता है, इसके लिए हमें थ्री स्टेप कंप्लीट करने होते हैं। First skin tone, second undertone and third skin type. ये तीनों ही अलग-अलग टॉपिक है। मैंने मोस्टली इन तीनों टॉपिक में सबको कंफ्यूजन होते देखा है, तो वीडियो के लास्ट तक मैं आपके सारे कंफ्यूजन दूर करने वाली हूँ, बट इसके लिए आपको ये पूरा वीडियो लास्ट तक अच्छे से वॉच करना है। सबसे पहले हम जानेंगे स्किन टोन के बारे में। स्किन टोन का मतलब होता है स्किन का कलर कैसा है, स्किन का कलर फेयर है, मीडियम है या डार्क कलर है। ये जो हमारा स्किन का कलर होता है यही स्किन टोन होता है। स्किन टोन हमारा थ्री टाइप का होता है, first fair, second medium, third dark. First हम बात कर लेते हैं फेयर स्किन के बारे में। फेयर स्किन आपको पता ही होगा कि बहुत क्लियर शो हो जाती है। सेकंड है मीडियम। मीडियम स्किन को विटिस स्किन कहते हैं, विटिस मीन्स गेहुआ कलर। थर्ड है हमारी स्किन डार्क। स्किन का कलर अगर मीडियम से डार्क है थोड़ा बहुत तो उस स्किन को हम डार्क स्किन कहते हैं। बट आपको पता होगा कि कई बार ऐसा होता है कि स्किन का कलर सन के इफेक्ट से चेंज हो जाता है। स्किन फेयर होते हुए भी हमको ब्लैक दिखने लग जाती है, तो इस स्किन को टैन स्किन कहते हैं। एंड नॉर्मल तो स्किन डार्क होती है, बट डार्क से मोर देन डार्क होती है तो उस स्किन को डीप डार्क स्किन कहते हैं। अब स्किन टोन फाइव टाइप का हो गया। हमने स्किन के बारे में तो जान लिया, ये ऊपर से कोई भी स्किन टोन को देखकर बता सकता है कि आपका स्किन का कलर क्या है, बट मेन होता है अंडरटोन को जानना। अंडरटोन क्या होता है, अंडरटोन हम कैसे जानेंगे, तो मैंने इसके लिए बहुत ही एक सिंपल सा चार्ट तैयार किया है आपकी हेल्प के लिए। पहले हम ये जान लेते हैं कि अंडरटोन होता क्या है। स्किन के अंदर जो एक लेयर होती है, मतलब स्किन के अंदर की जो स्किन होती है उसे अंडरटोन कहते हैं। अंडरटोन थ्री टाइप का होता है, first cool undertone, second warm undertone and third neutral. तो गाइस अब हम कैसे जानेंगे कि मेरा अंडरटोन वार्म है या कूल है, तो मैं आपको एक प्रॉपर चार्ट के थ्रू बताने वाली हूँ अंडरटोन के बारे में। तो अंडरटोन को हम थ्री टाइप से जान सकते हैं। फर्स्ट हम जानेंगे सन से। अगर हम बाहर जाते हैं डायरेक्ट सन में एंड हमारी स्किन बर्न होके कुछ टाइम तक रेड हो जाती है तो हमारा अंडरटोन कूल है। अगर सन के इफेक्ट से स्किन बर्न होके ब्लैक हो जाती है तो अंडरटोन वार्म है। एंड अगर सन के इफेक्ट से स्किन रेड हो जाती है एंड बर्न भी हो जाती है तो अंडरटोन न्यूट्रल है। अगर इससे भी आपको क्लियर नहीं है तो अब हम जानेंगे ज्वेलरी से। अगर आपके फेस पर सिल्वर ज्वेलरी बहुत ज़्यादा सूट करती है तो अंडरटोन कूल है। अगर आपके फेस पर गोल्डन ज्वेलरी बहुत ज़्यादा सूट होती है तो अंडरटोन वार्म है। अगर आपके फेस पर silver and gold both jewellery suit होती है बहुत अच्छे से तो अंडरटोन न्यूट्रल है। थर्ड हम जानेंगे रिस्ट से। अगर हमारे रिस्ट के जो विंस है वो ब्लू एंड पर्पल शो हो रही है तो अंडरटोन कूल है। अगर हमारे रिस्ट की जो विंस है वो ग्रीन कलर में शो हो रही है तो अंडरटोन वार्म है। अगर हमारे रिस्ट की जो विंस है वो ब्लू एंड ग्रीन दोनों कलर में शो हो रही है तो अंडरटोन न्यूट्रल है। I hope अब तक तो आपने अंडरटोन को बहुत अच्छे से जान लिया होगा। ऐसे ही अब हम जानेंगे स्किन के बारे में, तभी हम बहुत अच्छे से फाउंडेशन चूज़ कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं स्किन कितने टाइप की होती है। स्किन फाइव टाइप की होती है। First oily skin, second dry, third normal, fourth combination skin and fifth sensitive skin. One by one हम जानेंगे स्किन के बारे में और थोड़ा डिटेल्स में कि ऑयली स्किन कैसी होती है एंड ड्राई स्किन दिखने में कैसी होती है। फर्स्ट हम जानेंगे ऑयली स्किन के बारे में। ऑयली स्किन के बारे में जानना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है क्योंकि ऑयली स्किन के फेस पर पिंपल्स एंड ओपन पोर्स बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाएंगे एंड साथ ही साथ ब्लैक हेड की प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगी एंड फेस पर most of the time oil देखने को मिल जाएगा। तो इस स्किन को ऑयली स्किन कहते हैं। सेकंड है ड्राई स्किन। ड्राई स्किन बहुत ज़्यादा टाइट होती है एंड फेस पर रेड पैचेस देखने को मिल जाएंगे एंड फेस पर डलनेस नज़र आ रहा होगा, तो इस स्किन को ड्राई स्किन कहते हैं। थर्ड स्किन है नॉर्मल, जो बहुत रेयर चांस में देखने को मिलती है क्योंकि नॉर्मल स्किन बहुत ज़्यादा फ्रेश होती है, ना तो ये ऑयली होती है ना ही ड्राई होती है। ये स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट एंड स्मूथ होती है एंड साथ में एकदम खिली खिली लगती है। इस स्किन को नॉर्मल स्किन कहते हैं। फोर्थ स्किन है कॉम्बिनेशन। कॉम्बिनेशन स्किन में टी जोन एरिया ऑयली रहता है एंड चिक हमेशा ड्राई एंड नोज पर पिंपल्स देखने को मिल जाते हैं एंड कभी-कभी ये ऑयली दिखती है एंड ये कभी-कभी ड्राई दिखती है एंड साथ में ओपन पोर्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो इस स्किन को कॉम्बिनेशन स्किन कहते हैं।
फिफ्थ एंड लास्ट स्किन है सेंसिटिव। सेंसिटिव स्किन पर कोई भी मेकअप या कॉस्मेटिक प्रोडक्ट इजीली सूट नहीं होता है। ये स्किन इतनी सेंसिटिव होती है कि मेकअप प्रोडक्ट लगाने से इंस्टेंट रेड होके इचिंग प्रॉब्लम होने लग जाएगी एंड साथ में रेडनेस एंड रेड पैचेस हो जाएंगे। तो इस स्किन को सेंसिटिव स्किन कहती हैं। तो गाइज ये थी हमारी फाइव टाइप की स्किन। स्किन के अकॉर्डिंग फाउंडेशन भी अलग अलग टाइप का होता है। ड्राई स्किन के लिए अलग फाउंडेशन होता है, ऑयली स्किन के लिए अलग फाउंडेशन होता है। ये हम जानेंगे वीडियो के अगले पार्ट में। इससे पहले अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइज अभी कर ले, ताकि नेक्स्ट इसका पार्ट जब भी अपलोड हो तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तब तक के लिए टेक केयर।